कटिहार जली में 30 लाग से जादा लोग आर्सनिक युक्त पानी पीने को मजबूर हैं ऐसे लोग कई बिमारियों की चपेट में हैं वही पानी में आर्सनिक और आईरेन के मातरा जादा होने से जमीन की उर्वरा शक्ति पर भावित हो सकती है जी मेडिया की बरताल में सामने आया कि नलजल यूजना के पंप हाउस से भी दुशित पानी की सपलाई हो रही है तो अलग अलग जीलों की टीम हमने भेजा और आपने देखा हमारे सहयोगी वहां पहुँचे लोगों से भी जाना कि आपको क्या परेशानी हो रही है और किस तरह की परेशानी हो रही है और तमाब प्रखंड में यही देखनों को मिला कि लोग देखे पेट के समस्या से कॉंस्टिपेशन इससे बहुत जादा होता है कि जब आपके पानी में आर्सनी की मातरा जादा होगी दूसरी तरफ आपने देखा कि चर्मरोग यह बहुत बड़ी समस्या बनी होई है और आप समझे अगर चर्मरोग से कोई ग्रसित हो जाता है तो उसके लिए कितना मुश्किल हो जाता है और जगे जगे हमने आपको दिखाया कि लोग के पास क्या करें कोई दूसरा उपाई भी नहीं है और आप यह समझे पानी तो कम से कम आपको अच्छा मिल पाए अगर आप स्वस्त रहेंगे तो पानी उसके लिए कितना महत्व है यह सब कोई बग्पो भी समझता है लेकिन जब पानी रखते हैं वह बरतन में तो बरतन पीला हो जाता है तो आप्यस अमझर के लिए जब आप वह पानी उसी पानी को पीते हैं तो आपके लिए आपके स्वास्त क्ली कितना बड़ा खिलबार है और अलग-अलग अमने आपको दिखायां गें dealer की यह mendभाओ की तो नल जल यूजना है उसके वाबजुद भी ये स्थिती है तो ये कई सवाल उठाते हैं जी केमिकल जो है कि बदलने के लिए हम कई बार ठीकेदार को भी कह चुके है साल भर पहले जो केमिकल दिया अभी केमिकल खतम हो गया असर गंदा भी लग रहा है हम ने ठीकेदार के मद्दियम से ठीकेदार को भी खबर करवाया कि Banana कैमिकल बदल दे die chemical भी नहीं बदल वही गंदा पानी यही कंट चल्रॉजनाय घैर बढ़त हो रहा है इससे स्वस्व लोग नहीं रहेंगे बीमार पर जाएंगे और हमने देखा है नल योजना के जो अपरेटर होता है उसको बोले कि तुरा चला के दिखाओ तो देखे तो आदा गंड़ तक गंदा-गंदा पानी निकल रहा था पानी दुसित रहता है इसी के कारण से बड़ी आवादी जो है कि पानी नहीं पी रही है बोलती है पानी गंदा रहता है इसलिए नहीं पी रही है इसलिए मैं जीनियूज को धन्यवाद देती हूँ जिनोंने एक महिन चला के दिखाया यहां रुकेंगे एक छोटे से ब्रीक के लिए जल्द हाजिर होते हैं